हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये पैटर्न मैंने टू कलर में बनाया है। आप इसे सिंगल कलर में भी बना सकते हो, टू कलर या मल्टी कलर में भी बना सकते हो। बनाने में ये design बहुत ज़्यादा इजी पैटर्न है, बहुत ही आसान design है ये बनाने में, देखने में भी बहुत सुंदर है। कोई बिगिनर भी बड़े आराम से बना लेगा। एक बार आपने इसे समझ लिया ना तो आंखें बंद करके भी इसे बना लोगे, इतना इजी पैटर्न है। और इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो सेवन के मल्टीपल से, सात के मल्टीपल से होंगे। सात फंदे, सात फंदे, सात फंदे, ऐसे ही आपने काउंट करते हुए चले जाना है। तीन फंदे तो पैटर्न को इक्वल करने के लिए, दो फंदे दोनों तरफ से एक्स्ट्रा स्टिच के, तो टोटल पाँच फंदे एक्स्ट्रा होंगे। तो सेवन सेवन के मल्टीपल से डालेंगे, फाइव फंदे एक्स्ट्रा डाल लेंगे। इसे आप Ladies के cardigan, jacket, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट या jents के sweater में भी डाल सकते हो। बहुत ही सुंदर पैटर्न है। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, अट्ठाईस फंदे लिए हैं, सात चौक अट्ठाईस, तीन फंदे एक्स्ट्रा, दो फंदे स्टिच के, ठीक है। तो इसी हिसाब से हमने फंदे लेने हैं। सीधी तरफ से मैंने एक रोज ऐसे ही वाइट से ही निकाली है, क्योंकि इसकी फर्स्ट रो design की उल्टी तरफ से स्टार्ट होगी और उल्टी तरफ से ही हमने ये सेकंड कलर लगाना है इसके साथ। इस तरह से सेकंड कलर लगाएंगे और सेकंड कलर के साथ ही उल्टी तरफ से इसकी फर्स्ट रो हम स्टार्ट करेंगे। देखिए, और ये पूरी रो हमने उल्टी उल्टी ही बना लेनी है, उल्टी तरफ से इस तरह से पूरी रो उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। सेकंड रो सीधी तरफ से पहले फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही हमने स्किप कर लेना है। फिर धागा अपनी तरफ करना है, दो फंदे उल्टे बना लेने हैं, धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक फंदा बिना बुने ऐसे ही स्किप कर लेंगे। अब इन्हीं सात फंदों को पूरी सिलाई में हमने बार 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 दोहराते जाना है। तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक फंदा बिन बुने उतार लेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा फिर से ऐसे ही उतारेंगे। फिर से इसी design को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस फंदे को बिना बुने ऐसे ही स्किप करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, फिर से इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। धागा अपनी तरफ करते हुए तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए फिर से दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा दूसरी तरफ, इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। सिलाई में जितने भी फंदे हैं सेम ऐसे ही बनाते हुए जाना है। तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे करेंगे, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेना है, इस फंदे को ऐसे ही स्किप करेंगे, धागा अपनी तरफ, लास्ट में ये तीन फंदे उल्टे और ये एस्टिच का फंदा सीधा। ऐसे करते हुए design की सेकंड रो हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो थर्ड, तीसरी सिलाई है ये design की जो उल्टी तरफ से बनानी है। पहले फर्स्ट फंदे को उतार लेना है, फिर धागा दूसरी तरफ कर लेना है, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस बिना बुने हुए फंदे को ऐसे ही स्किप करेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, फिर से इस फंदे को ऐसे ही स्किप कर लेंगे। जिन फंदों को सीधी तरफ से उतारा था इन्हें उल्टी तरफ से भी हमने उतार ही लेना है, ठीक है। तीन फंदे सीधे, एक स्किप किया, दो सीधे, फिर से एक स्किप किया। अब इन्हीं सात फंदों को पूरी सिलाई में बार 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 दोहराते जाना है। धागा दूसरी तरफ करेंगे, तीन फंदे पहले सीधे बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ बिना बुने हुए फंदे को ऐसे ही उतार लेंगे, धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे फिर से, फिर धागा दूसरी तरफ तीन फंदे सीधे। ऐसे ही करते हुए ये पूरी रो हम बनाकर कंप्लीट करेंगे। तीन फंदे सीधे, इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ, अब दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, फिर से इस फंदे को स्किप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी तरफ, इसे उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, इसे उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ, लास्ट में ये तीन फंदे सीधे और ये एस्टिच का फंदा जिसे हमने उल्टा ही बना लेना है। ऐसे करते हुए design की तीसरी सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। रो फोर सीधी तरफ से पहले फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब एक फंदा ये स्किप किया था, एक फंदा ये उल्टा बनाया था, है ना। इन दोनों को दो का एक करना है। पहले यहाँ पर जाली डालनी है तो सिलाई पर ऐसे धागे को लपेटेंगे, इन दो फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। अब एक ये वाला फंदा स्किप किया था, ये उल्टा फंदा आगे से सिलाई डालते हुए इन दोनों फंदों में दो का एक कर देंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ करेंगे, इस तरह से सिलाई पर बल डालेंगे। अब इन्हीं सात फंदों को पूरी सिलाई में बार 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 दोहराते जाएंगे। तीन फंदे उल्टे, जाली डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर से दो का एक करेंगे, जाली डालेंगे। अब फिर से देखिए तीन फंदे उल्टे, ठीक है, ये एक, ये दो, ये तीन। तीन फंदे उल्टे बनाने बाद सिलाई पर इस तरह से ऐसे बल डालेंगे, ठीक है? फिर ये एक फंदा सीधा, एक उल्टा फंदा पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। फिर इन दो फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़ करते हुए इस तरह से जाली लपेटेंगे, ठीक है? सिलाई पर बल देंगे तो जाली अपने आप डल जाएगी। तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। फिर धागा दूसरी तरफ़ करते हुए सिलाई पर इस तरह से बल देंगे। इन दो फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। अब आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़ करते हुए सिलाई पर ऐसे बल देंगे क्योंकि जाली डालनी है। तीन फंदे हम उल्टे बना लेंगे। एक, दो और ये तीन। फिर धागा दूसरी तरफ़ करते हुए इस तरह से सिलाई पर बल देंगे। दो का एक कर देंगे। फिर आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ़ करते हुए इस तरह से सिलाई पर बल देंगे। तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। एक फंदा सीधा। जाली आपने ज़रूर डालनी है, जाली डालना नहीं भूलना है। नहीं तो जैसे हमने यहाँ पर दो का एक किया, यहाँ पर दो का एक किया, दो फंदे कम हुए ना, दोनों तरफ़ हमने साथ के साथ जाली डाली है, नहीं तो फंदे कम हो जाएँगे। फिर ऐसे क्या होगा कि हमारे फंदे बिल्कुल कम नहीं होंगे, सेम उतने ही फंदे रहेंगे। इसलिए अब उल्टी तरफ़ से design की पांचवी सिलाई है ये हमारी। तो फ़र्स्ट फंदे को पहले उतारते हुए ये पूरी रो हमने ऐसे ही सिंपल उल्टी उल्टी बना लेनी है। इस रो में कोई design नहीं डलेगा, इन जाली वाले फंदों को भी हमने उल्टा ही बना लेना है। रो सिक्स सीधी तरफ़ से छठी सिलाई है design की, जो पूरी हमने सीधी सीधी बना लेनी है। पिंक कलर से ही ये पूरी रो हम सीधी सीधी बना लेंगे इस तरह से। बहुत ज़्यादा आसान design है और देखने में भी कितना सुंदर लगता है। इसे आप चाहे दो कलर में, चाहे सिंगल में कैसे भी बना सकते हैं। एक कलर से भी बना सकते हैं, दो कलर से भी बना सकते हैं, मल्टी कलर से भी बना सकते हैं इस design को। जैसे आपका दिल करे वैसे इस design को आप डाल सकते हैं। अब आगे उल्टी तरफ़ ये design की सातवीं सिलाई है। अब यहाँ पर हमने अपना वाइट कलर लगाना है इसके साथ। वाइट कलर अटैच करने के बाद ये पूरी रो हमने वाइट से उल्टी उल्टी बना लेनी है इस तरह से।
पूरी रो उल्टी, ठीक है? ये पूरी रो उल्टी बना लेंगे पहले। सीधी तरफ़ से ये design की आठवीं सिलाई है हमारी। फ़र्स्ट फंदे को उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ़ दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, एक फंदा बिना बुने स्किप कर लेंगे। अब इसी design को पूरी सिलाई में आपने बार बार दोहराते जाना है, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, एक फंदा उतारेंगे। फिर से इसे ही रिपीट करेंगे तो धागा अपनी तरफ़ करते हुए एक, दो, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़, इसे स्किप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा दूसरी तरफ़, एक फंदा ऐसे ही उतार लेंगे। अब ऐसे ही पूरी सिलाई को बनाते हुए जाएँगे हमने, सभी फंदों को ऐसे ही बना लेंगे। दो फंदे उल्टे बनाएँगे, धागा दूसरी तरफ़, एक फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर से एक बार design को रिपीट रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़, ये फंदा बिना बुने उतार लेंगे, धागा अपनी तरफ़, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़, एक फंदा स्किप करेंगे, धागा अपनी तरफ़, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, लास्ट का फंदा सीधा। ऐसे करते हुए design की पूरी हमने आठवीं सिलाई बनाकर कंप्लीट कर ली है, ठीक है। नौवीं सिलाई बनानी है आप उल्टी तरफ़ से। जैसे तीसरी सिलाई बनाई थी ना, बिल्कुल वैसे ही नौवीं सिलाई बनेगी design की। फर्स्ट फंदे को हमने उतारा, धागा दूसरी तरफ़ किया, ये तीन फंदे हम सीधे बना लेंगे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा उतार लेंगे, धागा दूसरी तरफ़, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, एक फंदा उतारेंगे, ठीक है। अब ऐसे ही जितने भी सिलाई में फंदे हैं सेम बनाते जाएँगे। तीन फंदे सीधे, एक उतारेंगे, दो सीधे, एक उतारा, फिर से धागा दूसरी तरफ़ करते हुए तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ़, एक स्किप कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, फिर से एक फंदा स्किप करेंगे। पूरी सिलाई ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब सीधी तरफ़ से पहले तो फर्स्ट फंदे को उतार लेना है, फिर धागा अपनी तरफ़ करते हुए तीन फंदे हम उल्टे बना लेंगे।
ठीक है, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे। इस तरह से सिलाई पर धागे को घुमाएंगे क्योंकि यहाँ पर बल डालना है। एक ये उतारा हुआ फंदा, एक उल्टा फंदा, दोनों में पीछे सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। अब आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए इस तरह से सिलाई पर बल देंगे। अब इन्हीं सात फंदों को पूरी सिलाई में बार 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 दोहराते जाएंगे। तीन फंदे उल्टे जाली डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर आगे से दो का एक करते हुए जाली डालेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। देखिए ये एक, दो, तीन। धागा दूसरी तरफ इस तरह से सिलाई पर धागे को लपेटते हुए इन दो फंदों में डालेंगे, पीछे से दो का एक कर देंगे, फिर आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, सिलाई पर धागा इस तरह से घुमाएंगे, घुमाने के बाद तीन फंदे फिर से उल्टे बना लेंगे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस तरह से धागा घुमाएंगे, इन दो फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ इस तरह से धागा घुमाएंगे सिलाई पर, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ करते हुए इस तरह से सिलाई पर धागा घुमाएंगे, इन दो फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, फिर इन दो फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ इस तरह से सिलाई पर बल देंगे, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, लास्ट का एक फंदा जिसे सीधा बनाएंगे। ऐसे करते हुए design की ये पूरी सिलाई हमने देखिए बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब उल्टी तरफ से हमने पूरी रो उल्टी बना लेनी है। बारहवीं सिलाई जो design की लास्ट रो है हमारी, वो सीधी तरफ से हमने सीधी बना लेनी है इस तरह से। design की बारह सिलाइयाँ बनकर कंप्लीट हो गई हैं friends. ये बारह सिलाइयों का ही design है। इन्हीं बारह सिलाइयों को आपने बार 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 दोहराते जाना है। अब उल्टी तरफ से हमने अपना यहाँ पर पिंक कलर लगाना है और पिंक कलर से आपने पूरी रो उल्टी बना लेनी है। जैसे मैंने आपको फर्स्ट रो से बनाकर दिखाया है वैसे ही आगे आगे आपने इसे रिपीट करते जाना है। रिपीट करने के बाद तो इस तरह से ये beautiful design बनकर आएगा। बहुत सुंदर, बहुत प्यारा और बहुत इजी design है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो ना, प्लीज़ Channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.